जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल करियर पॉइंट पर। अगर आपने फ्रेंड्स यूपी पुलिस का एग्जाम दिया है तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आए हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, अब की बार यूपी पुलिस एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड बनाने जा रही है। एक साथ साठ हज़ार से ज़्यादा अभ्यर्थियों को एक साथ यूपी पुलिस अब की बार प्रशिक्षण देने जा रही है। तो ये एक अपने आप में एक बड़ा रिकॉर्ड बनने जा रहा है यूपी पुलिस का। तो दोस्तों ये आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि अब की बार जो वैकेंसी आई है ना, सबसे ज़्यादा वैकेंसी आई थी साठ हज़ार दो सौ चौवालीस वैकेंसियाँ जो है अब की बार निकाली गई थी, जिसका एग्जाम हो चुका है और आंसर की भी आ चुकी है। अगर आपने अभी तक आंसर की नहीं देखी तो आप लोग अपनी आंसर की को चेक कर लेना, अगर आपने अभी तक आंसर की को नहीं देखा है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं आपका कट ऑफ क्या रहेगा। साथ में दोस्तों आपको बताएंगे कि आपका रिजल्ट कब आने वाला है। तो सबसे पहले दोस्तों आपकी आंसर की आई है, एक और आंसर की आएगी आपकी, दोबारा से रिवाइज आंसर की आनी है। जैसे ही आपकी रिवाइज आंसर की आती है तो सितंबर के लास्ट वीक में आपको मिल जाएगा क्या, आपका कट ऑफ मिल जाएगा, कितना आपका कट ऑफ रहेगा और साथ में आपका रिजल्ट भी, क्योंकि ये भर्ती जो है, भर्ती प्रक्रिया जो है वो बहुत जल्द कंप्लीट होने वाली है। क्योंकि अभी देखिए आपके सामने मैंने एक न्यूज़ पेपर की कटिंग लगा रखी जिसमें लिखा गया कि नया रिकॉर्ड बनाएगी यूपी पुलिस, एक साथ साठ हज़ार अभ्यर्थियों को देगा प्रशिक्षण। देखिए दोस्तों अब क्या-क्या इन्होंने जो है तैयारियां शुरू कर दी हैं। यूपी पुलिस एक साथ, यानी पुलिस यूपी के अंदर क्या है, चालीस हज़ार अभ्यर्थियों को एक साथ प्रशिक्षण देने की क्षमता रखता है। लेकिन क्या है कि अब की बार अभ्यर्थी वैकेंसी जो है ना, ज़्यादा वैकेंसी आई थी, तो साठ हज़ार बच्चों का अगर प्रशिक्षण देना है तो उसके लिए क्या कर रहे हैं, ये अलग से जो अलग स्टेट हैं जैसे बिहार है, राजस्थान है, हरियाणा है, इन सभी स्टेटों से अपनी प्रशिक्षण की हेल्प लेगा। इन जो ट्रेनिंग सेंटर है इनके अंदर अपनी ट्रेनिंग शुरू की जाएगी। और साथ में दोस्तों देखिए जो अर्धसैनिक बल के प्रशिक्षण केंद्र होते हैं, ट्रेनिंग सेंटर होते हैं, उनमें भी आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। तो अब यहाँ पर देखिए महिलाओं के लिए जो है वो अलग से इंतजाम किए गए हैं, साथ में प्लाट प्लाटून कमांडर मांगे गए हैं। और आपको यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि ये आपके कुछ स्थायी सेंटर हैं और बासठ जो है अस्थायी आरटीसी भी शामिल किए गए हैं, यानी अस्थायी ट्रेनिंग सेंटर भी बनाए गए हैं। तो आपकी जो भर्ती प्रक्रिया है वो बहुत जोरों जोरों शोरों से चल रही है। तो अगर आपने एग्जाम दिया तो अब हम आपको बताएंगे आपका कट ऑफ क्या रहेगा और उसी आधार पर आप अपनी तैयारी कीजिए ताकि आप लोगों को फिजिकल में कोई प्रॉब्लम ना आए। आपका दोस्तों बता देते हैं आपका एग्जाम हो चुका है, उसके बाद आपका रहेगा पीएसटी, पीएसटी होगा, पीटी होगा, फिर आपका मेडिकल के लिए आपको बुलाया जाएगा। मेडिकल के बाद में आपका डॉक्यूमेंट होगा। अगर आपने अपने डॉक्यूमेंट रेडी नहीं किए, जैसे आपके कास्ट सर्टिफिकेट है, रेजिडेंस है, या आपका टेट एग्जाम का जो, जो भी आपने कोई भी आपका जैसे रहता है डॉक्यूमेंट, वो सभी डॉक्यूमेंट आप लोगों ने रेडी करने जो जो यूपी पुलिस में मांगे गए थे, ठीक है ना। जो जो आपने फॉर्म अप्लाई करते हुए डॉक्यूमेंट लगाए थे, सभी डॉक्यूमेंट आप लोगों ने अपने रेडी रखने हैं, ठीक है ना, ताकि आपको कोई भर्ती के अंदर प्रॉब्लम ना आए। अभी से आप लोग अपनी तैयारी रखेंगे। और जिन बच्चों का अच्छा एग्जाम हुआ है, जैसे कि आपके सौ क्वेश्चन सही हैं या नाइन्टी फाइव क्वेश्चन हैं, तो भी आप लोग अपनी तैयारी कीजिए, क्योंकि दोस्तों नॉर्मलाइजेशन इसके अंदर होगा। जी हाँ फ्रेंड्स, नॉर्मलाइजेशन होगा जिसमें आपको अच्छे खासे अंक मिल जाएंगे नॉर्मलाइजेशन में। जैसे तेईस तारीख का शिफ्ट का था, सेकंड शिफ्ट का वो हार्ड पेपर था, और आपका इकतीस वाला भी काफ़ी क्वेश्चन देखने को मिले कि गलत क्वेश्चन दिए होते इकतीस अगस्त वाला, ठीक है ना। तो आपको यहाँ पर काफ़ी जो है नॉर्मलाइजेशन में भी नंबर मिलने वाले मिलने वाले हैं। तो अगर आपने 95 क्वेश्चन भी सही किए तो आपका कहीं ना कहीं चांस बन रहा है। तो चलिए दोस्तों अब कट ऑफ पे डिस्कस कर लेते हैं, आपका कट ऑफ क्या रहेगा। देखिए दोस्तों, अगर आपने यूपी पुलिस का एग्जाम दिया था ना, तो आपके लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। जो आपका रिजल्ट आएगा उससे पहले आपकी एक बार आंसर की आएगी, आंसर की जारी होने के बाद आपका कट ऑफ आएगा, ठीक है। तो उसी के आधार पर मैं आपको जो मैंने अभी सर्वे आपको बताया कि हमने कितने बच्चों का सर्वे लिया है, तो सभी बच्चों का सर्वे आने के बाद में जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ बनेगा वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं हम बात करेंगे दोस्तों जनरल कैटेगरी वालों के लिए, जो बच्चे जनरल कैटेगरी के हैं और मेंस हैं, पुरुषों के लिए मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है ना, फीमेल की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर मेल्स के लिए बात कर रहा हूँ। अगर आप जनरल कैटेगरी के मेल हैं तो आपका एक कट ऑफ रहेगा एक सौ पिचासी से एक सौ पचानवे, ठीक है। अगर दोस्तों अगर आप लोग अदर स्टेट से हैं, जैसे आप लोग राजस्थान से हैं, हरियाणा, पंजाब, बिहार, दिल्ली से हैं, तो आप लोग जनरल में आएंगे, चाहे आप अपने स्टेट में किसी भी कैटेगरी में क्यों ना हो, ये आप लोगों को कंफर्म होना चाहिए कि आप किस कैटेगरी में हैं, ठीक है ना। तो आप जनरल कैटेगरी में आएंगे, अदर स्टेट से हैं तो, ठीक है। तो जनरल वालों का जो कट ऑफ रहेगा वो एक सौ पचासी से एक सौ पचानवे रहेगा। अब बात करेंगे दोस्तों ओबीसी मेल कैंडिडेट की, जो ओबीसी है और मेल कैंडिडेट है उनका कट ऑफ रहेगा 175 से 180 तक रहेगा। जो एससी कैंडिडेट हैं उनका कट ऑफ रहेगा 150 से लेकर 155। जो एससी मेल कैंडिडेट हैं उनका कट ऑफ रहेगा 150 से 155 रहेगा। और जो एसटी कैंडिडेट हैं, एसटी वालों का कट ऑफ रहेगा 115 से लेकर 120 तक कट ऑफ रहेगा। एसटी जो मेल कैंडिडेट है उनका कट ऑफ रहेगा 115 से 120। ये है मेल कैंडिडेट के लिए। अब बात करेंगे दोस्तों फीमेल कैंडिडेट का कट ऑफ कितना रहेगा। जो यूपी पुलिस भर्ती परीक्षा है उसमें जो संभावित एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ है महिलाओं के लिए वो देख लेते हैं क्या रहेगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों जनरल कैटेगरी के लिए। तो जनरल कैटेगरी का जो कट ऑफ रहेगा वो क्या रहेगा, एक सौ इक्यासी से लेकर एक सौ इक्यानवे तक रहेगा। महिलाओं की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट की बात कर रहा हूँ। जो जनरल कैटेगरी में फीमेल महिला फीमेल कैंडिडेट हैं उनका कट ऑफ रहेगा एक सौ इक्यासी से एक सौ इक्यानवे। ओबीसी फीमेल कैंडिडेट का कट ऑफ रहेगा 170 से एक सौ पिचहत्तर, एक सौ सत्तर से एक सौ पिचहत्तर कट ऑफ रहेगा ओबीसी फीमेल कैंडिडेट का। एससी फीमेल कैंडिडेट का कट ऑफ रहेगा 145 से 150 कट ऑफ रहेगा। और जो एसटी कैंडिडेट हैं उनका जो कट ऑफ रहेगा वो 110 से लेकर 115 तक कट ऑफ रहने वाला है, ठीक है ना। जो एसटी फीमेल कैंडिडेट हैं उनका कट ऑफ रहेगा 110 से 115 तक कट ऑफ रहेगा। तो अब हमने आपको बताएंगे दोस्तों आपका रिजल्ट कब आएगा, कट ऑफ क्या आएगा। सबसे पहले आप लोग देखिए दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, आने वाले सभी नोटिफिकेशन के लिए आपको अपडेट कराते रहेंगे। साथ में एस एस जे डी के लिए आप लोग बिल्कुल फ्री में लाइव क्लास यहाँ पर ले सकते हैं। साथ में आपको पीडीएफ भी अवेलेबल कराया जाएगा, ठीक है ना। जो चीज़ आपको पेड कोर्स में मिलता है वो मैं आपको फ्री में दे रहा हूँ। साथ ही देखिएगा जो बच्चे अभी तो तैयारी नहीं कर रहे हैं तो मैंने आपको जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताया ना, इसका एक या दो नंबर ऊपर नीचे हो सकता है। आप लोग अपनी तैयारी जारी रखिएगा। जैसे कि आपका जो अभी एग्जाम हुआ है, ये भर्ती जो है दो चरणों में होनी है, एग्जाम और फिर आपका दूसरा। देखिए पहला क्या हुआ, आपका एग्जाम हो चुका है, रिटन एग्जाम हुआ है। इसके बाद आपका रिवाइज आंसर की जारी की गई है, ठीक है। आंसर की आपकी आ चुकी है, अगर आपने नहीं देखी तो आंसर की आ चुकी है, ठीक है। रिवाइज आंसर क्या आएगी, जैसे ही आपकी रिवाइज आंसर की आती है ना, रिवाइज आंसर की आती है, उसके जस्ट बाद आपका कट ऑफ आ जाएगा, ठीक है। कट ऑफ जारी होने के बाद में आपको पीएसटी और पीईटी के लिए बुलाया जाएगा। जैसे ही आपका पीएसटी पीईटी होता है, आपको फिर मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा और मेडिकल के बाद में आपका डॉक्यूमेंट होगा। तो अगर आपने अपने डॉक्यूमेंट्स को रेडी नहीं किया है, जैसे कि आपका कास्ट सर्टिफिकेट है, मार्कशीट्स हैं आपकी, जैसे टेंथ की ट्वेल्थ की, जो आपकी डॉक्यूमेंट, जो जो डॉक्यूमेंट आपके यूपी पुलिस के अंदर मांग रखे थे, अगर आपने वो सभी रेडी नहीं किए और आप लोगों का जो क्वेश्चन है वो हंड्रेड प्लस या हंड्रेड नाइन्टी फाइव आपके क्वेश्चन सही हैं, तो आप लोग अपनी तैयारी रखिएगा फ्रेंड्स, ठीक है ना। जिन बच्चों के हंड्रेड क्वेश्चन सही है, नाइन्टी फाइव क्वेश्चन सही है, वो अपनी तैयारी रखिए। आपका जो कट ऑफ है वो कहीं ना कहीं मैंने जो आपको बताया वो एक या दो नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, बाकी ज़्यादा चेंज नहीं होगा, ठीक है ना। बिल्कुल स्ट्रिक्ट जानकारी मैं आपको यहाँ पर दे रहा हूँ। अपने डॉक्यूमेंट रेडी रखिए। पीएसटी, पीईटी और मेडिकल के लिए आप लोग है ना अपनी तैयारी रखिएगा। मेडिकल के लिए आप लोग क्या करेंगे, जो आपके गवर्नमेंट हॉस्पिटल है नियर बाई, उसमें जाकर अपना फुल बॉडी मेडिकल चेकअप कराइए। उसमें आपको कुछ चार्ज भी नहीं लगेगा, बिल्कुल फ्री में आपका मेडिकल चेकअप हो जाएगा। तो आप लोग अपना मेडिकल चेकअप कराइएगा। आपका कोई भी जो मेडिकल पॉइंट आपको लग रहा है कि यहाँ पर मुझे डाउट है, वो अपना दूर कीजिए, ताकि भर्ती के टाइम पे मेडिकल चेकअप जब होगा आपकी भर्ती के अंदर आपको कोई निकाल ना पाए। आपके सभी डाउट्स आपके पहले ही दूर हो जाने चाहिए, ताकि आप भर्ती टाइम में आप अपनी तैयारी अच्छे से करके जाएंगे और आप सिलेक्शन ले जाएंगे। हम चाहते हैं कि आप सभी का सिलेक्शन हो, लेकिन हर बच्चे का सिलेक्शन नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि वो बच्चे तैयारी नहीं करते। जो तैयारी करते हैं, रेगुलर क्लास लिए, रेगुलर जो बच्चे पीएसटी पीईटी की तैयारी कर रहे हैं, अपनी फिजिकल की तैयारी कर रहे हैं, मेडिकल के लिए तैयार है, डॉक्यूमेंट जो बच्चे रेडी रखते हैं ना, उन सभी का सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है ना। तो आप लोग अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी रखिएगा, मेडिकल चेकअप कराइए और पीएसटी पीईटी के लिए डेली रनिंग कीजिएगा, अपनी तैयारी कीजिए। जो जो आपका लॉन्ग जंप हाई जंप वगैरह मांग रखा है, सब कुछ अपनी तैयारी रखिएगा। मेडिकल के ऊपर मैं एक वीडियो लेकर आ रहा हूँ बहुत जल्द आपके लिए कि आपका क्या क्या मेडिकल में चेकअप होगा, फुल बॉडी का कैसे चेकअप होगा, पूरा उसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊंगा, ठीक है ना। तो आप लोग वो वीडियो जरूर देखना। तो मिल आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा आपको आज की वीडियो कैसी लगी और आपके नंबर कितने कितने क्वेश्चन आपने आंसर की में जो मैच किए, कितने क्वेश्चन आपके सही होते हैं, आप हमें कमेंट करके बताइए, ठीक है ना। तो चलेगा फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं आप सभी नेक्स्ट वीडियो में। तो कमेंट करना आपको वीडियो कैसी लगी और लाइक और शेयर करके ढेर सारा प्यार देना। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और एस एस सी की अगर आप तैयारी करें तो डेली लाइव क्लास लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye friends, take care, जय हिंद, जय भारत।